नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका दीवशी का कोचिंग शितारगंज की तरप से और मैं हूँ PC पन्थ मैं आज आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ हिंदी के विशेश प्रश्ण जो बार बार पूछे जाते हैं यहाँ पर मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा सबसे पहले कि यह जो आप देख रहे हैं हिंदी का एक प्रश्ण पत्र यहाँ पर सिरीज दिखा रहा है यहाँ दरसल मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ हमारे सस्तान में अभी कुछी दिन पहले एक पेपर लिया गया था बन विभाग परिक्षिया के लिए यानि फोरेस्ट गार्ड मॉडल पेपर 2018 उसी का यहाँ एक हिस्सा है यानि जिसमें हिंदी के बीश प्रस्ण थे और आप जानते ही हैं समूगो में भी उत्राखंड में हिंदी के बीश प्रस्ण पूछे जाते हैं लगबग सभी टो यहाँ पर हिंदी के जो जो बेप क्वश्ण थे उन प्रस्नों को हमने यहाँ पर एक अलग से शिरीज में आप लोगों के सामने लाने का प्रियास किया है तो दोस्तो यहाँ पर हम सुरुआत करते हैं इन प्रस्णों की इससे पहले मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि इससे पहले दो वीडियो इसके हमने पहले ही अपलोड कर दिये हैं यानि एक से लेकर के 46 तक के प्रस्ण जो उत्राखंड के थे 45 तक के वो हमने पहले ही डिस्क्राइब कर दिये हैं तो आप इससे पहले अगर उत्राखंड वाला वीडियो देखना चाहें तो आप देख सकते और साथ-साथ आपचा अनुरोध है कि वीडियो को देखने के बाद अपनी पर्ति के लिए अवश्य देए और लाइक और सस्क्राइब जरूर करें तो आईए दोस्तों सुरू करते हैं हम हिंदी की ये सिरीज को इसमें प्रस्न है 46 प्रस्न आपके सामने है आप देख सकते हैं बहतर क्वालिटी के लिए आप इसको देखेंगे आप इसके क्वालिटी सेट कर सकते हैं अपने वीडियो के देखिए 46 प्रस्न आपके सामने है हिंदी साहित्य में भारतेंद्य यूग की अवधी मानी गई है भारतेंद्य यूग तो दोस्तों चार अप्शन आपके सामने हैं एकजार इसबी से तेरा सो पचास इसबी तक तेरा सो पचास से अठारा सो पचास इसबी तक और 1920-1920 तक तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वह हो है 1850-1920 तक तो दोस्तों आंसर तो आप जानगे लेकिन हम यहाँ पर विष्थार पूरोग इसका अध्जन करेंगे कि किस तरीके से भारते इंद्र यूग की अधी 1850-1920 तक मानी गई है दोस्तों हिंदी साहित्ती का इतिहास एक बहुती रोचक भी सही है उमीद करूँगा कि आपको इस वीडियो के बाद काफी चीजें समझ में आ जाएंगी और आपसे यहाँ जो है मैं गुजारिश भी करूँगा कि आपको यहाँ चेप्टर पढ़ना चाहिए जो आने वाले एक्जामा आपके लिए बहुत महतुकून साबित हो सकता है यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि हिंदी साहित्ती के इतिहास को तीन भागों में बैटा गया सबसे पहला है आदिकाल उसके बाद भक्तिकाल यानि मद्धिकाल और उसके बाद आधुनिकाल देखे दो तो होता क्या है आप यदि किसी भी देश, किसी भी राज, किसी भी भासा या किसी भी इस्तान का इतिहास का अध्यन करोगे तो वहाँ पर आपको सरु पर्थम उसके प्रारंबिक काल यानि आधिकाल का ज्यन करना होता है उसके बाद क्याओ जी को हमेशा मद्धिकाल गहा जाता है ताहिए भारत का इतिहाज पढ़ें हिंदी का इतिहाज पढ़ें और जो अंतिम होता है वो जो होता है आरंभी काल यानि जिसको हम आधुनिक काल भी किसमें सोरी आरंभी काल नहीं कहेंगे बल्कि आधुनिक काल कहेंगे ठीक है तो इस तरीके से हिंदी को भी तीन भ तो यहां पर 650 इजबी से लेकर के 1350 इजबी तक इसकी आओधी मानी गई है लेकिन इस पर कई परकार के प्रस्न पूछे जाते हैं जैसे कि जो हमारा आधिकाल था हिंदी साहित्य में उसको कई नामों से जाना जाता है तो कई बार दोस्तों एक्जाम में पूछ लिया जाता ह है कि किसने आधिकाल को चारनकाल कहा किसने आधिकाल को सिद्ध सामंतिकाल कहा तो दोस्तों सबसे पहले में यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि आधिकाल के बारे में जो उसको चारनकाल नाम दिया गया वह दिया गया जोर्ज गिरियंसन के दोरा जोर्ज गिरियंसन ने दरवार में होता था और वह राजा की बीर गाथाओं का गुणगान करता था तो बीर गाथा काल जो नाम दिया हिंदी साहिति को के आरंबिक काल को वह दिया आचारी रामचंदर शुक्ल ने आचारी रामचंदर शुक्ल ने इसे बीर गाथा काल कहा तो यहां पर बीर गाथा इसलिए कहा गया क्योंकि इसी काल में चंद वर्दाई जैसे कभी हुए, जगनिक जैसे कभी हुए, आपको कई वार प्रस्न पूछा जाता है कि प्रथवी राज राशो गरंथे किसने लिखा, दोस्तों चंद वर्दाई जो थे वो आधिकाल के पहले कभी भी माने जाते हैं, हिंदे साहित के में, वो जो थे प्रथवी राज चोहान के दरवार में एक दरवारी कभी थे, और उस समय जो कभी की इस्तिती होती थी, वो ऐसी होती थी, कि वो केवल राजा की चाटू कारिता करता था, यानि उसकी सारी रचनाएं राजा पर केंदरित होंगी, और वो अनि एक तरीके से इसको इसलिए बीर गाथा काल भी कहा गया, क्योंकि बीर गाथाएं गाई ज़ती थी, और वीर अस्परधान कभी था थी, तो उसके बाद एक और नाम आता है दोस्तों, वो है सिद्ध सामंत काल, सिद्ध सामंत मतब जिसको सामंत वादी हम बोलते हैं, सि इसके बाद दोस्तों क्या होता है, कि मध्यकाल की शुरुआत होती है, तो दोस्तों जो मध्यकाल है इसको दो भागू में बाटा गया है, एक है पूरु मध्यकाल और दूसरा है उत्तर मध्यकाल, जो पूरु मध्यकाल मतब जब मध्यकाल, यानि हिंदी साहिती का जो जो सासकों ने आकर्मन किया, उसकी वज़े से यहां के जो लोग थे उनकी पीड़ा जगी और उन्होंने अपने अराधी देवों को पुकारना सुरू किया और उन्सी करम में उन्होंने समाज में कविताओं का परचलन किया, तो भक्ति काल सुरू हो गया, कई बार यहां पर एक एक्जाम में कोशन भी आता है, कि यहां किसका कथन है, कि यदि इसलाम का उदय भारत में नहीं हुआ होता, तो तो हिंदी साहिक्ति का बारहा आना, यानि 75 परसेंट, बारहा आना आज भी वैसा ही वैसा होता, जैसे पहले था, यहां कहा था, आचारी हजारी परसाद दिवेदी ने, दोस्तो हजारी परसाद दिवेदी ने बहुत ही अच्छे निवन्द भी लिखें, उनका एक परसिद्ध निवन्द है, उटज, इसके अलावा शिरिस के फूल जो रचना है, कई बार पूछा गया है वह भी उनकी नचना है, तो उन्होंने एक कमिट्मेंट किया था इस बारे में, कि किस तरीके से भारत में भक्तीकाल का उदय हुआ, तो दोस्तो इस्लाम क्याने से भक्तीकाल का उदय हुआ, जो हो पाना गया है, 1350 इसबी से लेकरके, 1850 उसबी तर, यानि ठेरा तो दोस्तों निर्गुन का मत्तब है कि जिन्होंने भगवान को एक साख्षात रूप में नहीं माना, मतब उन्होंने राम, लक्षिमन, शिव, इन लोगों को अपना भगवान नहीं माना, तो वो लोग थे निर्गुन कादिदाराद, जैसे कबीर, इसमें भी दोस्तों दो साख्षा हैं हुई, एक हुआ ग्यानियाशेही शाख्षा और दूसरा हुआ प्रेमाशेही शाख्षा, तो दोस्तों बिल्कुल अपको जानकार यहां पर दी जा रही है, कि ग्यानियाशेही कबीर, यानि उन्होंने अपनी रचनाओ में निर्गुन कादिदाराद को दिखा ही, साथ सान उन्होंने जो मार्ग पकड़ा, वो ज्यान का मार्ग पकड़ा, और दूसरी ओर जो थे जो प्रेमाशेही शाख्षा के थे, उनमें जो मुख्य कभी हैं, वो हैं जैसी, यानि म पाविधारा में राम और श्रीकिष्णी, ये भी दो भागों में बैठ गया, कुछ राम की स्थिती करने लगे, कुछ श्रीकिष्णी की स्थिती करने लगे, तो दोस्तों यहां पर जो राम की स्थिती में सभी जानते हैं, तुल्शी रास और श्रीकिष्णी की स्थिती मे आपनी रचनाय और यानि अपने शिश्यों की रचनाय और अपने पिताजी बल्लभाचारी की शिश्यों की रचनाओं को जोड करके अश्ट छाफ बनाया था अगर दोस्तों आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं अश्टेशाप का एक अलग से वीडियो आपको बता दूँगा जिसमें कि किस तरीके से आपको आठ कभियों के नाम याद करने हैं क्योंकि हर बार एक्जाम में पूछा जा रहा है इस बार यूटेट में भी पूछा उसके बाद दोस्तों चलता है उत्तर मधिकाल यानि मधिकाल का पूछ वाला हिस्सा पीछे वाला हिस्सा दोस्तों इसको नाम दिया गया रीतिकाल उत्तर मधिकाल कर ये या रीतिकाल कर ये कभी-कभी प्रस्ना आ जाता है कि रीतिकाल का जो उदय हुआ वो किस काल में और ना अधुनिक में हुआ बल्कि कहा हुआ, मध्य नहीं हो उत्य कुछुला, तो दोस्तों उसके बाद 1850 अधूमिक्त को समाई माना गया है। रीटी-कावारीी में उसके आधूमिकह नहीं हो, तुरज हो पार्वार . आधुनिक काल की और 1850 से लेकर के अब तक आप जो साहिति पढ़ रहे हो वो सब आधुनिक काल में है दोस्तों यहाँ पर क्या चीज नहीं आ देखा गया कई बर पिशेटा आती है यहाँ देखा गया कि यहाँ पर राष्टी भावना यानि भारत की स्वतंतरता के लिए कई इस तरीके से नाटक लिखे गए जैसे भारते इंदु हरिश्चन जी का नाटक है अंधेर नगरी चौपट राजा आपने पड़ा भी होगा टका शेर भाजी टका शेर खाजा दिवेधी यूगा थीके तो लेकिन मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा दिवेधी यूग के बाद सुरुवात होती है चायबात की लेकिन यहाँ 1920 नहीं बलकि जो चायबात शुरू हो जाता है वो 1918 से ले करके 1936 तक होता है अगर 1900 से 1918 कहता है वो भी सत्य है वो option एक ही देगा ऐसा नहीं कि 20 भी देदेगा अथारा भी देदेगा दरसल ऐसा हुआ था 1918 से इसलिए माना जाता है क्योंकि 1918 इसलिए में ही सुमित्रा नंदन पंत की पहली रचना आई थी और उस रचना का नाम था उच्छवास तो दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत चायवाद के शुकुमार कभी थे हालांकि चायवाद के परवर्तक जो थे जैसंकर पर साथ थे चले दोस्तों उमीद करता होड़ा है विडियो अगला प्रस्था है करोडों लोगों को अंग्रेजी शिक्षा देना उन्हें गुलामी में डालने जैसा है यह कथन किसका था दोस्तों यह कथन जो था लए राज्भाशा जो प्रस्न पत्र में कूछा जाता है वहां से है और यह कथन था महात्मा कमेंट गाधी जी नहीं किये हैं उसके बाद 48 वा प्रस्ना आपकी स्कीन पर है निमलखित मैंसे कौन एक अर्धस्वर ब्यंजन है यहाँ कहता है कि ब्यंजन तो है लेकिन अर्धस्वर ब्यंजन है तो दोस्तों यहाँ पर option देखे law है, raw है, war है और इन में से कोई नहीं दोस्तों जब आप कभी भी ब्यंजन पढ़ेंगे न तो आपको पता होने चे कचटतप इस तरीके सा भब याद कर से को वर्ग होता है को चो पराओन यहाँ पर क्या होता है? दोस्तों इसके बाद जो बेंजन शुरू होते हैं वो होते हैं अंतह इस्त, यो रो लौवो, तो अंतह इस्त में कई बार एक्जाम में पूछा जाता है, बहुत कम लोग इसको तैयारी करते हैं, चलिए दोस्तो, मैं आपसे पूछता भी हूँ, कमेंट कीजिएगा कि अंतह इस्त बेंजन की सटीक परिभासा क्या है, यानि अंतह इस्त बेंजन कहते किसे हैं, चलिए दोस्तो, यहाँ पर आपको यह कमेंट करके बताना है, लेकिन मैं आगे अपने प्रस्न में जाता हूँ, कि अंतह इस्त जो बेंजन होते हैं, जो अर्ध स्वर बेंजन होते हैं, मतलब वो बेंजन तो है लेकिन आधे स्वार होते हैं, वह है दोस्तो या और वह, तो यह तो यहाँ पर option में है नहीं, तो हमारा सई answer होगा वह, जब हम या वह बोलते हैं, या, हमें अ का बोध हो रहा है, और वह बोलने में भी वह, अ का बोध हो रहा है, तो इसलिए वह यहाँ पर क्या होगा, यह जो लौ जो है एक पाश्विक व्यंजन है और रो जो आपको दिखाए दे रहा है इसको बोलते है लुटित व्यंजन यह रो लौ वो यह चार व्यंजन होते हैं अंतरा इस्त व्यंजन पढ़ लिजिएगा अगर जिसको जानकारी नहों तो वो डिटेल से पड़ सकते हैं ठीक 커피 दोस्तों और उन 55 प्रशन दिखे रहे हिंदी व्यृंड बार्भं में हो बियंजन है दोस्तों बहुत अच्छा प्रस्न की हुए बहुत पूछा जाता है अगोस। अगोष ब्यंजन, यानि अगोष महाप्राण, अगोष भी पूछ रहा है, महाप्राण भी, सगोष महाप्राण, पर A और B दोनू, और फिर अगला एक लास्ट ओप्शन आपको दिखाए जे रहा है, सगोष अलप प्राण, तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा, वहाँ हो अगोष ब्यंजन उसे कहते हैं, कि जिसका उचारण करने में स्वर तंत्रिकाओं में कंपन न हो, यानि हमारे मूर के अंदर कोई वाइब्रेशन न हो स्वर तंत्रिकाओं में, उसे कहते हैं अगोष, और जिसमें वाइब्रेशन होगा, कंपन होगा, उसे कहेंगे, सगोष तो दोस्तों स्वर में तो मैंने आपको सीधे-सीधे बता दिया, जितने भी स्वर हैं, वह क्या हैं? सघोस हैं. अब ब्यंजन में क्या होता है? देखे, प्रतियग वर्ग में पांच ब्यंजन होते हैं, तो जो पहला और दूसरा ब्यंजन होता है, जैसे का वर्ग में कोखो, चोवर्ग में चोछो, फिर टोवर्ग में टोठो, तोवर्ग में तोठो और पौवर्ग में पौफो, तो पहला और दूसरा ब्यंजन जो होगा वो हमेशा अघोष होगा, कैसे पता जलेगा, देखे, क, ख, च, छ, फिर ट, फ, यानि यहाँ पर आसानी से उच्छान हो जारा है, हमें हमारी जीब को मुड़ना नी पड़ रहा है, यानि कंपन नहीं करना पड़ रहा है तो दोस्तों अघोष आपके समझ में आया, अब हम बात करते हैं सघोष को कैसे पैचाने की बेंजन में तीसरा, चौथा और पाच्वा, किसी भी वर्ग में, यानि को वर्ग में, गोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो आपर तो हो पूसता है, अब आपको पता हूँचे हो क्या है, एक इसपर्स संगर्शी बेंजन है, और जब हम हो के बारे में पढ़ते हैं, शो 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 हो, तो ये तो वर्ग में भी नहीं रखे, यहां तो पांच भी नहीं है, अब क्या करेंगे दोस्तों, दोस्तों मैं आपक श, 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 यानि तीन सौ जो पहला श होता है शौ उसको हम बहुते हैं शौ तालविन शौ यानि तालविन शौ फिर शौ मुर्धन्य शौ फिर दंती सौ यह जो तीनों सौ होते हैं यह दोस्तो होती तो महापरान हैं लेकिन जो जो यह तीन होते हैं यह अघोस होते हैं लेकिन हो महापरान भी होता है और सघोष भी होता है यानि यहाँ पर स्वरत अंधिकाओं में कमपन भी होता है तो B option आपका सही है अब एक प्रसना आता है कि महापरान और अलपपरान क्योंकि देखिए अलपपरान मैंने आपको D में option दिया था इन मैं क्या आंतर्स देखे दोस्तों बहुत सरल है कि जिस Article जिस का उ Nu चारण करते वर्गते मूँ से अधिक स्वास निकलती हमान इंकलती है उसे महा परान कहते है इस यसे मुथ से काम हवा लिगते उसे अल परान करते हैं दोस्तों बहुत ही सरल है ये बहुत ही तक आपको पता हो न जहीं है पहला थीसरा अथ किसी भी वरग का वह सम्झ से अपने अधिकर निकल लिया है इसलिए महापराण होगा और हो जो ब्यंजिन होता है शगोष भी है महापराण बहुत ज़्यादा इंपोर्टन है दोस्तों बिलकुल हट के question है तो इसको पढ़िएगा उसके बाद अगला जो option है अगला प्रस्ण है कि परियत्रने के आधार पर लौ किस परकार की ध्वनी है दोस्तों बहुत अच्छा कोशिन आभी मैंने पहले ही बता दिया आपको लौ जो है वो पाश्विक ब्यंजन है यानि परियत्रने के आधार पर यह आपको पताने चाहिए ठीक है दोस्तों इसका आंसर है ए पचास का ए उसके बाद जिस संदी को आपने कोशिन में पढ़ा है जिस वर्ड को पढ़ा है वही आए एक्टाम कुछ भी पूछा जा सकता है तो भवाद ही आया है तो दोस्तों आपको कैसे इसको पकड़ना है कि कौनची संदी है फिर हम आप्शन देखेंगे देखे आधा भौ दिखाई दे रहा है और वो दिखाई दे रहा है तो दोस्तों आपको पता होना थिए कभी भी यौ और वो और रो ये तीनों यान संदी के फल्शरूप बनते है और दूसरी बात यान संदी की सबसे बड़ी खाश्यत है कि जो मूल वर्ण होता है जिस पर की जूड़ता है आगे वो हमेशा आधा हो जाता है जैसे देखे अतिधन आचार अतिधन आचार क्या होता है अत्याचार यानि जो तो पूरा था अब वो हो आधा हो गया और और क्या हुआ कि ए का यो हो गया इसलिए बन गया अत्याचार तो ठीक इसी परकाश है भवादी में आपको बताएं कि भवादी में जो संदी होगी यान संदी होगी क्योंकि यहाँ पर देखे उ का वो हुआ यानि भूधन आदी तो यहाँ पर यान संदी तो आप्शन में नहीं है आप्शन में है श्वार संदी क्योंकि यान संदी के पा यहाँ पर बीच में शो आगया है, मुर्धनी शो, तो यह कैसे आए है धनू धन तंकार, तो यहाँ पर जो संदी होगी वहोगी विशर्ग संदी दोस्तों, ठीक है, उसके बाद तिरी पनुआ प्रस्ण है, निरुत्तर में शुद्ध संदी विछेत क्या होगा, निरुत्तर म नहीं बनेगा, हमारा यहाँ बनेगा विशर्ग संदी, यानि निही धन उत्तर, दोस्तों विशर्ग संदी में एक नियम कहता है, कि यदि कभी ए हो, यानि किस से पहले ए हो, विशर्ग बिंदू से पहले ए हो, उसके बाद कुछ भी आए, तो क्या हो जाता है, वहाँ पर जो ए होता है, वहाँ बिशर्ग जो बिंदू होता, वहाँ बिंदू होता है, रो में, तो रो पर उ लग गया, तो निरू हो गया, निरुत्तर, तो यहाँ पर आपको पता होना चीए, और अगर इसी बिशर्ग से पहले ए नहीं होता, आ होता, तो यहाँ बन जाता ओ, जैस दोस्तों पुरोहित में कौन सा उफ्षर्ग है यहाँ पर उफ्षर्ग पर पढ़ने से पहले आपको पता होना ठीए संदी विच्छे दाना ठीए पुरोहित ओ की मात्रा दिख रही है तो यहाँ पर गुण संदी है क्योंकि गुण संदी में होता क्या है E का A हो जाता है U का O हो जाता है तो यहाँ पर अब गुण संदी लेकिन दोस्तों गुण संदी के अनुशार आपको दिखाए जिरा है लेकिन यहाँ पर गुण संदी नहीं होगी क्यों नहीं होगी यदि क्योंकि गुण संदी क्या कहता है ओ या आके बाद ये आए तो अ हो जाएगा, ऊ आए तो ओ हो जाएगा. अगर हम आप इसमें ऊस के हिसापशे, इसको गुर्ण सन्दी बनाते हैं, तो दोस्तो यहाओ फेल हो जाएगी सन्दी, क्योंकि यह क्या हो जाएगा? पू तो ये बनी नहीं सकता दोस्तो इस तर किसे नहीं बन सकता तो आपको यहाँ पर देखे व्यंदिन संदी भी नहीं तो हमें जाना पड़ेगा विशर्ग संदी की और विशर्ग संदी यहाँ पर देखे D option चाहिए होगा पुरह धन हित अब कैसे हुआ यहाँ पर ओ देख जाएगा पूरो ही यानि D option सही होगा दोस्तो 55 question बहुत अच्छा प्रस्न है और यह कठिन भी है थोड़ा सा कौन सा सब्द कृदंत परते से बना है दोस्तो परते वह होते हैं जो किसी सब्द के पीछे लगते हैं दो परकार के परते होते हैं एक होता है कृत परते हैं दू इसमें पट क्या है किरिया का मूल रूप यानि धातु है तो अब क्या लगेगा किरिया मतलब क्या है कि धातु पर एक सब्द जूड़ जूड़ जाएगा जिससे क्या हो जाएगा वह कृत परते हैं उसको कृदंत कहेंगे तो दोस्तों दूसरा जो परते होता है वह होता ह तदित परते यानि तदित परते के परिभासा आपको आनी चाहिए, तदित परते उसे कहते हैं, जो संगया, सरुनाम और विशेष्ण के पीछे लगता है, तो दोथो यह जो आप्शन दिखाई दे रहे हैं, पहला औप्शन है रंगीला, दूसर आप्शन है विकाओ, तीस्त तरदित पढ़ते हैं और चौथा option किरपालू यानि किरपा किरिया है उसी से बना किरपालू तो यहां पर जो कृत पढ़ते हैं वहाट D option सही होगा अगला प्रशन बहुत ही अच्छा कोशिन है कई दोस्तों को यह प्रशन दिक्कत कर रहा था हमारे चात्रों को भी यह तो उनके दिमाग में आया आजन्म और अजन्मा में अंतर है अगर आजन्म होता तो यहां पर होता अभ्यवाव समास लेकिन यह अजन्मा है अजन्मा मतलब जो नहीं जन्मा है अभी तो दोस्तों यहां पर होता है नत्र समास नत्र समास वहां पर योग होता है जहां पर न अभ्याई के कुल कितने भेद होते हैं, दोस्तों, किरिया अभिशेशन अभ्याई पढ़ते हैं, हम लोग ये सब पढ़ते हैं, तो अभ्याई के जो भेद होते हैं, वह होते हैं, चार, कौन-कौन से होते हैं, प्रस्नवाचा का अभ्याई, फिर समुच्य बोधक अभ्याई, उसके बाद होता है सम्मंद बोधक अभ्याई और उसके बाद होता है किरियाविशेषण अभ्याई तो चार अभ्याई होते हैं आपको इसका अधियन करना चाहिए इस बार वीडियो के प्रस्ट में पूछा गया था समुच्चे बोधक अभ्याई दोस्तो अठावनवा प्रशन है बिभावरी किस परकार का सब्द है तो दोस्तो यहाँ पर जो बिभावरी सब्द है वो है तत्सम सब्द तत्सम सब्दों को याद करने के लिए मैं आपको एक ट्रीक यहाँ पर पताऊंगा कि आपको याद कैसे करना है जो भी सब्द जो भी कितारा नागरी तो दोस्तों ये कामाईनी से लिखे गए कुछ पंगती थे जैसिंगर प्रसाद के दोस्तों वीडियो काफी लंबा हो रहा है और मेरे फोन वेटरी भी कम है जल्दी ही दूसरा वीडियो अप्लोड करूँगा लेकिन आप अपनी पर्तिकिरिया इसमें दें ध